गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में कान्हेरी की गुफाओं और रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और इतिहास विषय से संबंधित जो परीक्षाएं हैं उनमें आप अच्छे से तैयारी कर पाएँ। ठीक है, तो आज हम इस वीडियो में पढ़ते हैं कान्हेरी की गुफाएं और रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। ठीक है, तो देखिएगा कान्हेरी की गुफाएं मुंबई से 16 मील उत्तर बोरिवेली स्टेशन से 5 मील की दूरी पर स्थित कान्हेरी का प्राचीन नाम कृष्णगिरि था। यहाँ की पहाड़ी में सैकड़ों गुफाएं भिक्षुओं के आवास के लिए बनाई गई थी। ये विभिन्न आकार प्रकार की हैं। हीनयान मत के अंतिम काल में इनका निर्माण प्रारंभ हुआ था। सातवाहन राजाओं के समय में अधिकांश गुफाएं उत्कीर्ण करवाई गई थी। तो हमने बौद्ध धर्म का जो हीनयान और महायान धर्म है इसके बारे में मत है, इसके बारे में हमने पढ़ लिया है पहले। सातवाहन राजाओं के बारे में भी पढ़ लिया है। तो आ, आप प्ले लिस्ट में जाके इन सब वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, कार्ले गुहा समूह से इनकी काफ़ी समानता है। चैत्यगृह भी कार्ले के अनुकरण पर बना हुआ है। गृह मुख के सामने एक बड़ा प्रांगण है जो कहीं अन्यत्र नहीं मिलता। इसके एक और अलंकृत वेदिका तथा इसके ऊपर हाथ उठाए हुए यक्ष मूर्तियां खुदी हुई हैं। साथ ही इन्हें अनेक प्रकार के पशुओं तथा लताओं से सुसज्जित किया गया है। प्रांगण के दोनों किनारों पर बने स्तंभों के सिरों पर यक्ष मूर्तियां, चौकी तथा सिंह बनाए गए हैं। सामने की ओर दो तुल्ला बरामदा है। भीतरी मंडप है जिसमें चौंतीस स्तंभ हैं। स्तंभों के शीर्ष मूर्तियों से अलंकृत हैं। गर्भगृह में 16 फीट व्यास जो व्यास को गोल स्तूप स्थापित है। ठीक है, चौथी शताब्दी से कान्हेरी महायान बौद्ध धर्म का केंद्र बन गया, जिसके अनुसार गुफाओं के अलंकरण में विभिन्नता आ गई थी। ठीक है, ये तो ये अपन लोगों ने अभी जो पढ़ा है कान्हेरी की गुफाओं के बारे में, और अब हम लोग पढ़ेंगे रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख के बारे में। तो रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख कहाँ स्थित है? ठीक है, रुद्रदामन का गिरनार शिलालेख पश्चिमी क्षत्रप नरेश रुद्रदमन द्वारा लिखवाया गया शिलालेख है। इस शिलालेख गिरनार पर्वतों पर है। यह शिलालेख है ये गिरनार पर्वतों पर है जो जूनागढ़ के निकट स्थित हैं। यह शिलालेख शक संवत बहत्तर अर्थात 150 से या फिर एक सौ इक्यावन ईस्वी का है।
शक शासक रुद्रदमन का है। इस शिलालेख में महाक्षत्रप रुद्रदामन द्वारा सुदर्शन झील की मरम्मत आदि विवरण है। शुरू में इस झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के अधिकारी पुष्यगुप्त ने करवाया था। बाद में अशोक के शासन में इसमें और सुधार किया गया। यवन राजा तुषास्य ने इस झील से नहर निकलवाई। यह झील उर्जेत अर्थात गिरनार में उर्जेत पहाड़ी से निकले स्वर्ण सिकता स्वर्ण सिकता और पालसिनी झरनों के पानी को जमा करके बनाई गई थी। 150 से एक सौ इक्यावन ईस्वी से थोड़ा पहले उर्जेत पहाड़ी के स्वर्ण सिकता, पालसनी और दूसरे झरनों में बाढ़ के कारण तटबंधों में दरार पड़ गई और सुदर्शन झील समाप्त हो गई। बांध को फिर से बनाने का काम राजा सुद सु राजा रुद्रदमन के पल्लव मंत्री सुविशाख ने किया। सुविशाख की नियुक्ति सुवर्ण और सौराष्ट्र प्रांतों का शासन चलाने के लिए की गई थी। शिलालेख से कई बातों की जानकारी सामने आती है। झील के पानी का उपयोग राजा तुषास्य द्वारा खुदवाई गई नहरों से सिंचाई के लिए होता था। चार शताब्दी बाद उसकी मरम्मत एक पल्लव या पल्लव सामंत ने करवाई। दोनों ही काम विदेशियों ने किए। इस तरह यह शिलालेख केवल बांध ही नहीं, झील का भी एक रिकॉर्ड है। इससे पता चलता है कि ईसा पूर्व चौथी शताब्दी में भी लोग बांध, झील और सिंचाई प्रणाली का निर्माण जानते थे। 300 साल बाद मरम्मत आदि का काम पूरा होने पर 455 से 456 ईस्वी में सुदर्शन झील भारी बरसात के कारण फिर टूट गई। 456 ईस्वी में चक्रपालित के आदेश पर इस विशाल दरार की मरम्मत करके तटबंधों को दो महीने में दुरुस्त किया गया। सम्राट स्कंदगुप्त 455 से चार सौ सड़सठ ईस्वी के काल के जूनागढ़ के एक शिलालेख से पता चलता है कि चक्रपालित ने सुदर्शन झील के तटबंध की मरम्मत करवाई। अब देखिएगा महत्वपूर्ण तथ्य। तो रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख 150 ईस्वी का संस्कृत भाषा में पहला वृहद या विस्तृत अभिलेख है। यह अभिलेख सौराष्ट्र काठियावाड़ प्रांत गुजरात में स्थित है। इस अभिलेख में शक शासक रुद्रदामन की उपलब्धियों का वर्णन मिलता है। इस अभिलेख के अनुसार रुद्रदामन ने सातवाहन शासक वशिष्ठीपुत्र पुलुमावी को पराजित किया तथा अपनी पुत्री से विवाह करवाया। जूनागढ़ अभिलेख से जानकारी मिलती है कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय सौराष्ट्र क्षेत्र में पुष्यगुप्त ने सुदर्शन झील की मरम्मत करवाई। सुदर्शन झील का निर्माता चंद्रगुप्त मौर्य था। रुद्रदामन के उस समय उसके अधिकारी सुविशाख ने इस झील की पुनः मरम्मत करवाई। रुद्रदामन ने झील की मरम्मत करवाने के लिए अपने प्रजा से बेगार, जिसे विष्टि भी कहा गया है, बेगार करवाई थी। पहली बार बेगार अभिलेख के साक्ष्य जूनागढ़ अभिलेख है। बेगार शब्द का उल्लेख पहली बार जूनागढ़ अभिलेख में हुआ है। ठीक है, सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण कार्य है वह मौर्य सम्राट अशोक, रुद्रदामन और स्कंदगुप्त द्वारा करवाया गया था। ये बात ध्यान में रखने वाली है, इसलिए हमने आपको इम्पोर्टेंट नोट में बताया है ये कि जो सुदर्शन झील है इसका पुनर्निर्माण है वह मौर्य सम्राट अशोक, रुद्रदामन और स्कंदगुप्त ने करवाया था। ठीक है, तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही बने रहें YouTube channel India old days से।